आज के इस गृहस्थ जीवन में लोग भक्ति करना चाहते हैं, लेकिन उनके मन में हमेशा यही सवाल बना रहता है कि Mantra जाप करते हैं, भक्ति में मन नहीं लगता, तो क्या इस समय Mantra जाप करने से इसका लाभ मिलेगा या नहीं? आइए हम आपको इसके बारे में जानकारी दे रहे हैं। मैं Ashu Sharma एक बार फिर से आपके लिए लेकर प्रस्तुत हूं कुछ जानकारियां। गोस्वामी Tulsi Das कहते हैं कि भक्ति करने का फल जरूर मिलता है। एक दिन गोस्वामी Tulsi Das से उनके एक भक्त ने पूछा कि कभी-कभी मन भक्ति करने का नहीं होता, लेकिन फिर भी Mantra जाप करने बैठ जाता हूं, क्या ऐसी भक्ति का कोई फल मिलेगा? तो Tulsi Das जी ने कहा है, तुलसी मेरे राम को रीझ भजो या खीज, भौम पड़ा जामे सभी उल्टा सीधा बीज। Tulsi Das जी कहते हैं कि भूमि में जब बीज बोए जाते हैं तो ये नहीं देखा जाता कि बीज उल्टे पड़े हैं या सीधे, लेकिन समय आने पर सभी बीज अंकुरित होते हैं और सभी उल्टे सीधे बीजों से फसल तैयार हो जाती है। ठीक इसी तरह भगवान का ध्यान करने का फल जरूर मिलता है। रोज सुबह शाम अपने आराध्य की पूजा करने और पूजा में उनके मंत्रों का जाप करने से मन शांत जरूर होता है। हम पूजा में ध्यान यानी मेडिटेशन करते हैं तो हमारी नकारात्मक ऊर्जा खत्म होती है, नकारात्मक विचार खत्म हो जाते हैं। इसलिए पूजा में Mantra जाप और ध्यान करने की परंपरा पुराने समय से चली आ रही है। शांत मन और सकारात्मकता के साथ किए गए कामों में सफलता मिलने की संभावनाएं काफी बढ़ जाती हैं। जीवन में सुख बना रहता है और भगवान की कृपा से हर समस्या दूर हो जाती है। इसलिए हर समय अपने इष्ट देव का ध्यान करें, स्मरण करें, Mantra जाप करें और उनकी भक्ति को प्राप्त करें। जय श्री कृष्ण।